बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Ijaz Ansari और आप देख रहे हैं Fiaz Ansari Food Secrets। तो यहाँ पे हमने हाफ कप लिया है मूंग की दाल का, वन फोर्थ कप इसमें मैदे का चला जाएगा, जिसको पहले अच्छे से आपने छान लेना है। यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून इसमें अजवाइन जाएगी, शानदार खुशबू और हाजमे के लिए। हाफ टी स्पून साबुत ज़ीरा आप इसमें ऐड करेंगे और ये है नमक, वन टीस्पून इसमें जाएगा। और अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे हमारे पास दूध, इससे ये डो बहुत ही स्मूथ और बहुत ही आ, सिल्की सी बनेगी, स्मूथ सी बनेगी। तो दूध आप नीम गर्म ले तो और अच्छा बनेगा बैटर। चलो जी, अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है, एक भी इसमें लम्स वगैरह ये वो कुछ नहीं होना चाहिए। और उसके बाद आपने इसको स्टे देना है कम से कम 10 से 15 मिनट का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और देख लें आप, ये कुछ गाढ़ी हो चुकी है, आटो ने पानी को पी लिया है दूध को अच्छे से, ठीक है। अब हमें इसको थोड़ा सा स्मूथ करना है, थोड़ा सा हमें ये पतली चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा सा दूध और ऐड करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ये लें जी, अब इसमें हम मीठा सोडा ऐड करने वाले हैं। याद रखिएगा, मीठा मीठा सोडा आपने स्टे से पहले ऐड नहीं करना, जब पकाना है उसी वक्त। और ये वन एट्थ यानी कि जस्ट एक चुटकी इसमें मीठा सोडा जाएगा, इससे ये फ्लफ़ी हो जाएंगे, अंदर तक पक जाएंगे। लेकिन अंदर तक पकाने में एक अहम बात और है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ध्यान से सुनिएगा। इस तरह से चम्मच से हम इसको पोर कर देंगे। ऑयल का टेम्परेचर देख लें, बिल्कुल ठंडा है, ज़रा भी ये ऐसा नहीं कि बबल्स आना शुरू हो जाए। इसी लो फ्लेम के ऊपर आपने इनको पोर करना है अंदर, ठीक है। स्टार्ट में ये नीचे बैठ जाएंगे और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जैसे इनको हीट मिलेगी ये फूल कर ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। जब तक ऊपर ना आ जाएं आपने इनको छेड़ना नहीं है, इनकी शेप ख़राब हो जाएगी। चलें जी, फ्लेम देख लें, फ्लेम मैंने हाई नहीं किया, बिल्कुल लो फ्लेम है। इसी लो फ्लेम के अंदर हम इसको पकाएंगे, इस तरह से ये अंदर तक पकेंगे, ठीक है। चाहे इसको 15 से 20 मिनट क्यों ना लग जाए, आपने फ्लेम को हाई नहीं करना, कलर की टेंशन नहीं लेनी, कलर बाद में हम ठीक कर लेंगे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे हम 400 ग्राम दही के लेंगे, full of cream, full of मलाई, ताकि मज़ा आ जाए। और इसमें चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से, मैं दो टेबल स्पून ऐड कर रहा हूँ। और दही के खटास अगर हो थोड़ी बहुत, उसके लिए हल्का सा नमक टेस्ट को स्टेबल करने के लिए होता है। इसको अब आपने बीट करना है तब तक जब तक कि ऊपर हल्की सी झाग और चिकनाहट ना आ जाए। इस तरह करने से दही का जो टेस्ट होता है, फ्लेवर होता है, वो 10 20 30 गुना बढ़ जाता है। चलें जी, यहाँ पे देख लें, इसका कलर थोड़ा सा डार्क हो गया, लेकिन आपने फिक्र नहीं करनी, इनको आपने निकाल लेना है। तकरीबन 15 से 20 मिनट मैंने इसको पकाया है। अब आपने इसको ऐसे ही ओपन एयर में रखना है, मैंने 10 मिनट रखा है, ठीक है। उसके बाद आपने पानी में ऐड करना, ओपन एयर में रखने से ये अंदर तक खुद ही पकते हैं। अब 15 मिनट पानी में रखना आपने, 10 से 15 मिनट इसको ज़ोर से दबाएं, ये बिल्कुल नहीं टूटेंगे, पानी निकल जाएगा जिसको अंदर गया था, साथ ही साथ इसका ऑयल भी निकल जाएगा, मतलब कि आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छा है और साथ ही साथ ये अंदर से बहुत ही फोमी हो जाएंगे, ठीक है।
अब हम इनको फोमी कर लेने के बाद प्लेट में डालेंगे और ऊपर जब इसके दही डालेंगे तो ये दही को पी जाएंगे अंदर तक और हमें मिलेगी बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी Recipe. चलें जी, दही इसके ऊपर हम पोर कर देंगे और साथ ही हमारे पास है यहाँ पे इमली आलू बुखारे की चटनी, वो डाल देंगे। और ये देखिए माशाल्लाह से खूबसूरती कितनी आ रही है। इसी बात पे अगर आपको कुछ अच्छा लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें, ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें इनाम होता है। अब इसके ऊपर आप दही बड़ा मसाला इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दें, चाट मसाला कर दें। दुआ में याद रखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, प्यारा सा खूबसूरत कर दीजिए कमेंट। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।